वैसे आज के दिन टाटा पावर शेयर के अंदर 4.61% के आसपास एक अच्छा खासा तेजी देखने को मिला है। निफ्टी या फिर बैंक निफ्टी दोनों में ही एक एक गिरावट देखने को मिला है, छोटा मोटा गिरावट देखने को मिला है, मगर मार्केट का ऑपोजिट अभी मूवमेंट कर रहा है टाटा पावर। अगर हम लोग एक हफ्ते के रिटर्न की बात करें तो एक हफ्ते में एक परसेंट का रिटर्न दिया है, एक महीने के अंदर सिर्फ और सिर्फ टू परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर हम लोग एक साल के रिटर्न की बात करें तो एक साल के अंदर 87% के आसपास रिटर्न दिया है, यानी कि जिसने भी एक साल पहले ये स्टॉक के अंदर इन्वेस्ट किया था उनको अभी 87% का रिटर्न मिल चुका है, जो कि एक अच्छा खासा रिटर्न होता है। अगर हम लोग टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करें तो आज के दिन टाटा पावर शेयर के अंदर ब्रेकआउट देखने को मिला है। जी हाँ गाइस, आज के दिन मार्केट खुलते ही ये वाला जो एक लेवल था जिसको तोड़ने की बार-बार कोशिश कर रहा था मगर तोड़ना नहीं तोड़ पा रहा था, ये वाला जो लेवल है 237.10 रुपीस, ये एक तगड़ा वाला रेजिस्टेंस फेस कर रहा था और उस रेजिस्टेंस को आज के दिन एक बिग वॉल्यूम के साथ ब्रेक कर दिया है। और साथ ही साथ अभी कुछ और टाइम बाकी है, उसके बाद ही ये शेयर अभी ये जो अपना फिर से एक और रेजिस्टेंस है यानी कि 251.75 रुपीस ये लेवल का आसपास पहुंच जाएगा। और ऐसा मुझे लगता है कि ये टाटा पावर का स्टॉक अभी फिर से रेंज बाउंड कर रहा है। ट्वेंटी जून 2022 जब से ये टाटा पावर का स्टॉक ने लो लगाया था उसके बाद ये एक चैनल के पैटर्न, चैनल पैटर्न के साथ ये अपसाइड मोमेंटम कर रहा है। ये वाला जो एक मैंने ग्रीन कलर का जो एक ट्रेंड लाइन डाला है, फर्स्ट ग्रीन कलर का जो ट्रेंड लाइन है ये एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है और नीचे वाला जो ग्रीन कलर का ट्रेंड लाइन है ये एक सपोर्ट के तौर पर एक्ट कर रहा है और ये इसी रेंज के बीच में अभी ये शेयर घूम रहा है और साथ ही साथ कुछ छोटा मोटा रेजिस्टेंस भी ब्रेक कर रहा है। टाटा पावर शेयर के अंदर बहुत ही अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम तभी आएगा जब ये रेंज को ब्रेक करके अपसाइड मोमेंटम देगा और साथ ही साथ आपको ये स्टॉक के अंदर फोकस रखना होगा। जैसे ही ये रेंज को ब्रेक करता है तभी आप इसमें पोजीशन बनाएगा। अगर ये स्टॉक ने रेंज को ब्रेक नहीं कर पाता है तो फिर आप इनमें स्टॉक का पोजीशन नहीं बनाएगा। मेरा सजेशन यही है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा एंड ऑल्सो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा इसी तरह के नया और लेटेस्ट अपडेट टाटा पावर के रिगार्डिंग पाने के लिए।